Hello guys, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज की बहुत ही मुख्य खबरों के बारे में बात होगी, जिनको जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। जैसे संविदा पर आया बयान, आपको पता है जो है कहा जा रहा था कि जो है जो जॉब मिलेगी उत्तर प्रदेश में वो पाँच साल की संविदा पर मिलेगी, तो उस पर बयान आया है केशव प्रसाद मौर्य जी का, तो उस पर बात होगी। छः महीने हर विभाग में नियुक्ति होगी, छः महीने जो है आने वाले छः महीने में नियुक्तियां होंगी, मुख्यमंत्री जी ने कहा है। और बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है आपके लिए, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पर बयान डॉक्टर सतीश द्विवेदी जी ने दिया है। अड़सठ हज़ार पाँच सौ का मूल्यांकन का रिजल्ट जारी हुआ है, तो इन पर बात होगी। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो अपना। देखिए लिखा है, नौकरी में संविदा पर विपक्ष फैला रहा है अफवाह, केशव प्रसाद मौर्य जी। देखिए आपको पता है, जब से पता चला है कि जो है पाँच साल की संविदा होगी, उत्तर प्रदेश का जो बेरोजगार युवा है वो जो है आंदोलन कर रहा है। सत्रह सितंबर 2020 को जो है नरेंद्र मोदी जी का जन्मदिन था, उस दिन जो है राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस के रूप में मनाया गया और ट्विटर पर जो है इसको काफ़ी ट्रेंड कराया गया। तो उसके बाद जो है सरकार जो है थोड़ा हलचल में आती है और बयान देना शुरू करती है। तो उसी के संबंध में कहते हैं, नौकरी में संविदा पर विपक्ष फैला रहा है वह केशव प्रसाद मौर्य जी। लिखा है, उत्तर प्रदेश केशव उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा है कि सरकारी नौकरी में पाँच साल संविदा की अनिवार्यता पर विपक्ष अफवाह फैला रहा है। सरकार ने इस मसले पर अब तक कोई निर्णय नहीं लिया है। विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, इसीलिए वह युवाओं को भ्रमजाल में फंसा रहा है। भाजपा कार्य कार्यकर्ता जनता के बीच विपक्ष के झूठ को बेनकाब कर रहे हैं। शुक्रवार को प्रयागराज आए डिप्टी सीएम ने सर्किट हाउस में कहा, सपा, बसपा, कांग्रेस, मोदी योगी सरकार के कामकाज कामकाज से बौखला गए हैं। 2014, 17, 19 की हार के बाद सभी दल अब झूठ की राजनीति करने पर आमदा हैं। ठीक है, तो संविदा की जो बात है उसको अफवाह बता रहे हैं उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य जी। अभी जो है अभी कल लेटर आया कि मार्च 2017 से 2020 के बीच जितनी जॉब है उनका ब्यौरा दिया जाए। तो लोग कह रहे हैं कि उसमें भी संविदा लगेगी, तो उसमें संविदा नहीं लगेगी, केवल जो है उसका ब्यौरा मांगा गया था कि तीन साल में कितनी भर्तियां हुई, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, मतलब 2017 से 2020 के बीच जितनी भर्तियां हुई हैं उनका ब्यौरा। ठीक है, तो संविदा वाली जो बात है उस पर जो है केशव प्रसाद मौर्य जी सामने आए और अपनी बात रखी। अब उसके बाद जो है योगी जी कहते हैं, देखिए लिखा है, यूपी में खाली पदों पर छः माह में भर्ती होगी योगी जी। देखिए ये ट्वीट किया गया है कल, जब ये ट्वीट आया है तो हलचल मच गई।
ट्वीट देख लेते हैं, लिखा है, सीएम श्री योगी आदित्य योगी आदित्यनाथ जी ने सभी विभागों को रिक्त पदों का विवरण उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि बीते साढ़े तीन वर्ष में संपन्न तीन लाख पदों पर चयन प्रक्रिया के अनुरूप आगामी तीन माह में भर्ती प्रक्रिया संचालित करते हुए छः माह में नियुक्त पत्र वितरित किए जाएँगे। तो ये ट्वीट आया, तब लोगों को थोड़ा अच्छा लगा, लेकिन लोगों को जो है तैयार रहना चाहिए हर चीज़ के लिए। अभी तो ये कहा गया है, जब ये काम पूरा हो तो अच्छा लगेगा हम लोगों को भी। आगे दूसरा ट्वीट होता है, हमारे युवा साथियों में प्रतिभा है, क्षमता है, मेधा है। वर्तमान यूपी गवर्नमेंट सभी को बिना भेदभाव के समान अवसर उपलब्ध करा रही है। सभी विभागों में रिक्त पदों पर चयन की प्रक्रिया शीघ्र प्रारंभ होगी। हमारा प्रयास है आगामी छः महीने में, छः माह में सभी विभागों में चयन प्रक्रिया को संपन्न करा लिया जाए। ठीक है, इसीलिए जो है 21 सितंबर को आयोगों की बैठक बुलाई गई है। ये जो न्यूज़ है उसको जरा देख लेते हैं हम लोग। लिखा है, प्रदेश सरकार अगले तीन महीनों में खाली पदों, जो खाली पद हैं, खाली पड़े लाखों पदों पर भर्ती की बड़ी मुहिम शुरू करने जा रही है। करीब तीन लाख पदों पर भर्ती कर अगले साल मार्च तक चयनित युवाओं को नौकरी का नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को उच्च अधिकारियों की बैठक में यह ऐलान किया। उन्होंने यह ऐलान किया, उन्होंने अब विभागों, भर्ती बोर्डों व चयन आयोगों को इसी हिसाब से आगे काम करने को कहा है। मुख्यमंत्री जी ने कहा, अब तीन लाख भर्ती पारदर्शी व निष्पक्ष, अभी तक जो भर्तियाँ हुई हैं तीन लाख, वो निष्पक्ष तरीके से हुई हैं। इसी तरीके से आगे पारदर्शी तरीके से भर्तियाँ कराई जाएँगी। मुख्यमंत्री ने मुख्य सचिव समेत सभी अपर मुख्य सचिवों व प्रमुख सचिवों को एक सप्ताह में विभिन्न जो खाली पद है उनका ब्यौरा देने को कहा है। प्रदेश के चौरासी विभाग में लगभग तीन लाख पद खाली पड़े हैं। ठीक है, और जो है बाद में ट्वीट की बात हो जाती है तो 21 सितंबर को जो है आयोग जो है मतलब उनके सचिवों की बैठक बुलाई गई है। और जो 2017 से 2020 20 के बीच जो ब्यौरा मांगा गया था उस पर संविदा लागू नहीं होगी, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए, अड़सठ हज़ार पाँच सौ का जो है रिजल्ट वो पुनर्मूल्यांकन का वो जारी हो गया। लिखा है, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने हाईकोर्ट के आदेश के बाद 2018 में विज्ञापित अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में 602 अभ्यर्थियों का पुनर्मूल्यांकन के बाद 18 सितंबर को देर रात परिणाम जारी कर दिया है। आज 19 सितंबर को दोपहर के बाद परिणाम वेबसाइट पर, इस वेबसाइट पर आप देख सकेंगे। अगली न्यूज़ है, केंद्र की गाइडलाइन पर खोलेंगे स्कूल बेसिक शिक्षा मंत्री। बेसिक शिक्षा मंत्री हमारे यूपी के डॉक्टर सतीश द्विवेदी जी ने कहा है, केंद्र की जैसी गाइडलाइन होगी उसी के अनुसार जो है स्कूल खोले जाएँगे।
और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर जो है इन्होंने कहा कि जो शिक्षक भर्ती है वो जल्द पूरी होगी, लेकिन आर्डर आने पर। तो आर्डर कब आएगा? जो है इतने दिनों से हम लोग रुके पड़े हैं, रोज़ देखते हैं कि आज आएगा आर्डर, ग्यारह तारीख को आएगा, ग्यारह सितंबर को आएगा, चौदह सितंबर को आएगा, आज जो है उन्नीस तारीख हो गई है, तो सोचने की बात है। बाकी देखते हैं आर्डर कब आएगा, आर्डर जैसे ही आएगा वैसे जो है आपकी भर्ती प्रोसेस आगे बढ़ेगी। आशा करता हूँ जल्द ही जो है आपकी भर्ती हो। एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है आपके लिए, लिखा है गूगल प्ले स्टोर पर वापस आया पेटीएम। कल जो है छः सात बजे शाम छः सात बजे जो है पता चला कि पेटीएम गायब हो गया है, तो जो पेटीएम था वो वापस आ गया है। आईपीएल की सट्टेबाजी को लेकर जो है पेटीएम को हटाया गया था, तो लेकिन फिर जो है वो वापस आ गया है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। लिखा है गूगल प्ले स्टोर से पेटीएम ऐप को हटाने की खबरों को लेकर शुक्रवार को उपभोक्ता खासा परेशान है। हालाँकि शाम तक पेटीएम की ओर से स्पष्टीकरण के बाद प्ले स्टोर पर उसकी वापसी हो गई है। इससे पेटीएम के उपभोक्ताओं को बड़ी राहत मिली है। बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि पेटीएम होता है, मोबाइल रिचार्ज करना है, टीवी का रिचार्ज करना है, कोई भी रिचार्ज करना है, पेटीएम करना है, किसी को पैसे देने फटाफट भेज देते थे। शुक्रवार की सुबह गूगल ने कहा था कि पेटीएम ऐप को खेलों से सट्टेबाजी संबंधी गतिविधियों पर अपनी नीति उल्लंघन के चलते प्ले स्टोर से हटा दिया गया है। पेटीएम ऐप को अब डाउनलोड या अपडेट नहीं किया जा सकता, लेकिन मौजूदा उपभोक्ताओं पर फिलहाल कोई असर नहीं पड़ेगा। यह थी ब्लॉक करने की वजह। आइए देखते हैं क्या वजह थी। पेटीएम ने आईपीएल के मद्देनज़र शुक्रवार की सुबह हर लेन देन पर खिलाड़ियों का स्टिकर हासिल करने और उसके बदले कैशबैक ऑफर की पेशकश की थी। पेटीएम ने एक बयान में कहा कि गूगल ने इसे सट्टेबाजी समझकर ऐप को प्ले स्टोर से हटाने का प्रयास कर हटाने का फैसला कर लिया। ऐसे में पेटीएम ने गूगल के मानकों को पूरा करने के लिए फ़िलहाल इस ऑफर को वापस लेने का फैसला किया है, जिसके बाद वह प्ले स्टोर पर वापस आ गया है। तो आईपीएल की सट्टेबाजी को लेकर जो है जो पेटीएम था उसको हटाया गया था, लेकिन जो है गूगल से बात की पेटीएम ने और जो है वो वापस आ गया। अगली न्यूज़ देखते हैं। देखिए ये जो लिखा हुआ है ये स्थानांतरण के लिए है। जो भी हमारे बेसिक शिक्षा परिषद के अध्यापक हैं, अभी 2019 में जो है उनके फॉर्म भरे गए थे अंतर जनपदीय ट्रांसफ़र कराने के लिए। अन्य विभागों में जो है ट्रांसफ़र शुरू हो गए हैं, लेकिन शिक्षक जो बेसिक शिक्षा परिषद है उसमें ट्रांसफ़र की प्रोसेस नहीं शुरू हुई है। उसी का उसी को लेकर जो है उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ ने जो है गवर्नमेंट को लेटर लिखा हुआ है कि जो है आप लोग जो है जल्द ही इस प्रोसेस को शुरू करें, जिससे जो दूर दराज इलाके में जो अध्यापक बैठे हुए हैं वो जो है अपने घर को पहुंच पाए। ठीक है, अगली न्यूज़ देखते हैं। लिखा है अगली न्यूज़ है कृषि प्राविधिक भर्ती की परीक्षा का परिणाम जारी हो गया है। तो जो जैसे ही युवा जो है हलचल में आया, रिजल्ट घोषित होने लगे, जल्दी जल्दी घोषित होने लगे हैं, जल्द ही घोषित होंगे। अड़सठ हज़ार पाँच सौ के रिजल्ट आज घोषित हुए हैं। कृषि प्राविधिक भर्ती परीक्षा का परिणाम घोषित हुआ है, ठीक है। तो जब युवा हलचल में आता है तो सरकार भी हलचल में आती है। ये जो उदाहरण है इस चीज़ का। तो कृषि प्राविधिक भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी है, आप देख सकते हैं। जो भी इस परीक्षा में शामिल हुए थे इसका परिणाम आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आज की न्यूज़ें। बाकी देखिए, लोग कहते हैं कि सर जो है आप निजीकरण का विरोध नहीं करते हैं, संविदा का विरोध नहीं करते हैं। संविदा का विरोध मैं करता हूँ, लेकिन अपने व्यक्तिगत तरीके से ट्विटर पर करता हूँ, ठीक है, चिल्ला चिल्ला कर नहीं करता हूँ। तो आप लोग जो है ट्वीट करिए। लेकिन अब जब कह दिया गया है कि संविदा वाली जो बातें वो काल्पनिक है तो सही होगा, गलत नहीं होगा। बाकी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज की यही न्यूज़ थी। Thank you friend, धन्यवाद।